इस तरह की खटाओं के बाद जाज़त अब जगों में जा करके मौके का विजय जाज़ेने का लिया है हमने और हमारी पारलेमेंट के अंदर और पारलेमेंट के बाहर भी MPs के कई ग्रूप्स होते हैं कहीं माइनर्टी के MPs बैठते हैं सेशन के दम्यान कहीं OBC के लोग कभी बैठते हैं तो उनके बीच भी जा करके और हमने अपनी चिंता का यह किया है कि भाई पारलेमेंट तो एक जगा है लेकिन जो विक्टिम फैमिलीज हैं जो बारदाते हो रहे हैं इस तरह की वहां जाना भी चाहिए और इसमें जिस पार्टी से हम लोग तालोग रखते हैं उससे बहुत उनके निताओं से आला कमान से पूछने वगएर की भी ज़रुरत नहीं मिले आसानी से अगर इजाजत मिल जाती है तो जाना चाहिए नहीं तो यूं ही जाना चाहिए परलेमेंट का जो मेंबर होता है वो पूरे देश के लिए होता है तो ये कमी रही है और ऐसा लगता है इतनी इतना खौफ और इतनी निरासा मुझे कहने में कोई हिचकचावत नहीं हो रही है कि जिस तरह से इसका प्रतिरोध होना चाहिए बिरोध होना चाहिए उसमें कही रही कोई कमजोरी भी दिख रही है बहराल अमाम के पास अमाम हमेशा लड़ती रही है वो राजसाही का किंशित का दौर रहा हो या जो भी दौर रहा हो उसमें अमाम अपने तरीके से लड़ती रही है हर जो जौर ज्याती का परतिरोध करती रही है और अमाम के पास हर बिमारी का इलाज भी है हमारा ऐसा मानना है यह सारी बातें जो हैं उसमें यह पुलिटकल बिमारी है बलकि बिमारी बन कहिए महामारी का रूप इसने अफ्तियार कर लिया है और इसका पुलिटकल इलाज जी है और समझे कि यह मॉब लिंचिंग बगरा की बाद अब तो यह छोटी पड़ गई है मॉब लिंचिंग जब लोग डिखते हैं अखवार वाले हम लोग भी बोलते हैं तो लगता है कि यह अलफाज जो है यह सब ही छोटा पड़ गया बेमानी पड़ गया मॉब तो वो होती है जो जिसमें कुछ पीटने वाले भी होते हैं तो कुछ बचाने वाले भी होते हैं उस तो मॉब जहां इकठे होती है पाकिटमार भी इकठा हो जाते हैं मुबाइल वगरा आजकल निकालने के लिए या पर्फ वगरा निकालने के लिए लेकिन ये जो मॉब है वो तो बिलकुल जो जो पार्टी पावर में है और अर्गनाज़्ट ये गैंग है और बिलकुल इसकी एक एकनॉमी भी है ये पैसे भी वसूल पर हम लोग भी हार के रहने वाले हैं वहाँ पर बंगलादेश में ट्रक कर ट्रक सब गाय भैस सब जाती है और बज़े में वो जाता है लेकिन वो पहले पुलिस की चोकियां होती थी वहाँ बना होता था कि यहां इतना देना है अब एक ये सोकाल गोरचकों की चोकियां हो गई है इनकी भी वसूली है और पूलिस इससे भी करकस इनकी फीव हो रही है आप वो लोग ही मारे जा रहे हैं मोटा मोटी जो यह समझते हैं कि हम तो कोई गाय मारने के लिए जिबा करने के लिए ले नहीं जा रहे हैं हम तो इसका दूद पीने के लिए ले जा रहे हैं इसका इससे बच्चा पैदा करके अपने प्रवरिस करने के लिए ले जा रहे हैं तो ये सब हालात हैं लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें से इसमें से खौफ है ठीक है कि हमको हिकमत अमली से काम लेना चाहिए दूरंदेशी से काम लेना चाहिए और इसको भूल करके भी ये मुसल्मानों का मामला नहीं है नहीं बनाना चाहिए और है भी नहीं है ठीक है कि हमारे साथी आद करतें देखिए दारापुरी साहब ने बहुत अच्छी बात की कि आज जो पार्टी पावर में है जो जिस विचार के लोग है वो उनकी नजर में हर मुसल्मान दहसत कर और उनकी नजर में हर आदिवासी हर दलिल नक्सलाई थे पसांद गुसर्ण साहब केस उस लड़ते रहते हैं इनको भी लोग नक्सलाई लगते रहते हैं तो इस तरह की चीजे हो रहे हैं तो ये इसका इलाज है और हम लोग अपने अपने तरीके से सब लोग लग रहे हैं हम लोग भी अपने अपने तरीके से लग रहे हैं आपने देखा दिल्ली से सटा हुआ जो कहराना का इलाका है उसको दूसरी परियोग साला गुजरात के दूसरी परियोग साला के रुप में उसको जाना जाता था और जहां तमाम पुलिटिकल पार्टियां अब मुकमों बेश ये डरने लगी है निवाई मुसल्मान को अगर बैदाद में उतारें वो तो काम्याब नहीं होगा टिकट देने समें लोग डर रहें तो वहां की जनता दे एक फैसला दिया कहराना में आपने देखा योगी जी क चुना हुए जिसने चुना हुए उसमें लोग हार रहें तो एक तो चीज की एक पॉलिटिकल बैटल और जो कानूनी लडाई है और अदालत की लडाई है तो सुक्र है कि ऐसे लोग है ये बात नहीं है प्रशासन में भी हैं लोग और वहां भी हैं अभी जो भी में हुआ है जो गोर अक्षकों की और गौरी लंकेस की जो जो हुई है के केस के जांच के करम में तो वाकी देख लिए वो भी जो एटीएस का अधिकारी होगा वो कलेचे की बात है आज फिर वो पिस्टल वगेरा और गोला बारूद और डाइनामाइट क्या क्या परामत हुआ है तो ऐसे लोग हैं और भरोसा करते हैं और फिर मैं बार बार कहता हूं की हिकमत अर्ली से और दूरंदेशी से और ये बात सही है कि जिस तरह से दलिद जो भाई हैं वो शनक पर उतर जाते हैं वो उस तरीके से एक हिच्छाहट है मुसल्मानों के बीच या लीडर्सिक के बीच में भी एक हिच्छाहट है कि इस तरह से कैसे उनको मैदान में क्यो तो उन पर वो मामला communal term ले सकता है दंगे बदल सकता है तो यह है तो इस तरह के हलात हैं और यह इस तरह के हलात कभी इस मुल्क में पैदा नहीं हुए थे Even हम कहते हैं कि 46 में पैदा नहीं हुए थे और इसके लिए सहाधते हुई है फुद गांधी जी को देखिए इसी के लिए सहाधत हुई है लेकिन आप ये समझ लीजिए कि आज जिस नवजवान पर यहां गोली चली वो तो कमसे कम दिल्ली को इस मामले में इस लूटियन्स जोन को महफूस समझा जाता था देश में तो ये अलार्मिंग है वो किसी के साथ ये अवान की बात नहीं है किसी पार्टी के लीडर के साथ ये घटना किसी समय कहीं हो सकती है तो उनको भी हम समझते हैं कि उनको भी इस बात को मैंने देखना होता अभी होते रहते हैं इस तरह के मुझाहरे होते रहते हैं छोटे मोटे बड़े पार्टियों के अस्तर पर भी वहां भी इस तरह की बातें मैं रखते रहा हैं तो इसलिए हर अस्तर पर लड़ ले आप गुरुवानन जी बैठे हुए हैं देखिए कितनी दिलेरी के साथ यह लड़ रहे हैं कि मीडिया के लोग कितनी दिलेरी के साथ आप देख लीजिए कि जो रवीश कुमार है एंडी टीवी के वो आदमी कितनी दिलेरी के साथ वो आदमी तरवा है उमर में छोटे हैं पतरकार मैं भी रहा हूँ बाद में पत्रकारिता में आया हैं वो लेकिन उस आदमी को शैलूट करने का मन करता है वो देख लीजिए वो बाजपेई को किस तरह से खुल्मे परसुल बाजपेई को देख लीजिए उस आदमी को किस तरह से ये किया गया तो ये हो रहा है मंत्री लोग ऐसे लोगों को खुलेआन पनाह दे रहे हैं, MPs दे रहे हैं, सरकारें दे रही हैं, मोक्य मंत्री इस तरह की बात बोल रहे हैं, तो इस तरह की बाते हैं बरबाद गुलिस्ता करने को एक ही उल्लू काफी है हर साथ पर उल्लू बैठा हो अंजाम में गुलिस्ता क्या होगा तो इस जो भारत है, जो इंडिया है, इस गुलिस्ता को, इस चमन को बर्माद करने के लिए जम्हूरियत को इस राज़ानी में, इस लूटियन जोंस में, दीन में, डे लाइट में, सम्मिधान जलाया जाता है, मनुश्मिर्थी जिन्दाबाद की बाद की जाती है, ऐसे उनके होम मिनिश्टर साहब से डेलिगेशन लेकर के मिलते हैं और उनके साथ एक मामूली मुकत्बा कि इन्होंने जातियों के बीच नफरत फैलाने की बात की यह क्या उनके पास उन पर राष्ट द्रोह इन बच्सों पर जेनियू के बच्सों पर राष्ट रोह कम तद्मा च चल सकता है इनको ग्रफतार नहीं किया जा सकता है तो इस तरह का दोर है और हम सबस्चते हैं कि इसके लिए दलिग हमारे भाई हमारे आदिवासी भाई हमारे जो तमाम इसाब पसंद लोग हैं दिलेवर लोग हैं इस समाज में वो लोग लड़ रहे हैं ये प्रोफेसर साह आगे हमारे विहार के जहां सहाफ यह लोग किस तरह से लड़ रहे हैं अब तो हम पार्लेमेंट से बाहर हैं लेकिन जब अंदर थे तब भी सणाथ और पार्लेमेंट में दूरी नहीं बनने जाए